नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है अमर और आप देख रहे हैं हमारी यूट्यूब चैनल मेकेनिकल सर्च दोस्तों अगर आपका LED टॉर्च या किसी भी प्रकार्टबल टॉर्च बिल्कुल भी चार्ज नहीं हो रहा है एक परसेन भी चार्ज नहीं हो रहा है याने कि आपके टॉर्च का बैटरी एकदम से डेड़ हो चुका है या सुख चुका है तो इस वीडियो को बिना इस कीप के लाश्ट तक जरूर देखेगा क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों पुरी तरह से डेड़ हो चुके टॉर्च की बैटरी को फिर से ठीक करने का ऐसा फार्मूला बताने जा रहा हूं जो 100% ग्यारेंटी के साथ काम करेगा तो चले दोस्तो वीडियो इस्टार्ट करते हैं तो दोस्तो सबसे परे तो हम इस टार्च को ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको बताते हैं कि आपको क्या करना है कौन सा फार्मूला को आपको अपनाना है तो हमने आप जो टार्च है दोस्तो LED टार्च उसको इस तरह से ओपन कर लिया है दोस्तो हम जब इसे प्लग म नहींनन ह aa कहां से हमारा बैटरी तक पावससाइन डारा हा तो दोस्तो आपको इस तरह से चेक्ट कर 2009 आप देख सकते यहां पर जो बैटरी का कनेक्शन पर पुरी तरीका शेल लगा वा क्ली हो आ Christians कि दोस्तों हम किया करेंगे इसका बैर्टरी है उसे सबसे पहले इस fácil बाह से इप यहांपर पर दो पहला अभ cow मी श्था पर सेंग तो हम आहँ पर इसlier नतीन रूइंगे इस CR Lauren डिस्टिल वाटर डालेंगे उसके लिए हम एक सिरिंज का आशकता होगा इस पकार से जिसकी मदस से हम इस डिस्टिल वाटर को इसके अंदर डालेंगे तो दोस्तो क्या होता है कभी कभी यह जो बैटरी होता है वह थोड़े बहुत ही सुखे होते है इसका जो अंदर का जो केमिकल होता है वह थोड़े बहुत गिला होता है तो उस कंदिशनम दोस्तो हम अगर डिस्टिल वाटर डाले तो हमारा जो बैटरी है वह फिर से चार्ज ह तो दोस्तों हमें पता नहीं है कि इसके अंदर का जो केमीकल है वह पूर्तिर के सूच चुका है या गिला है तो इसलिए हमने यहाँ पर सबसे पहले डिस्टिल वाटर डाल का टेस्ट करके देखते हैं कि हमारा जो बैटरी है वह चार्ज होता है कि नहीं इसमें पावर तो हमने आगे से काट कर इसे तयार कर लिए हैं हम यह जो रेड वाली वार है उसको प्लस में जोड़ेंगे और इसका जो ब्लैक वाली वार है चार्जर का उसे बैटरी का माइनस में जोड़ेंगे और इस तरह से जो तो इस बैटरी को हम यहाँ पर आधे गंटे चार्ज कर करेंगे तो हमारा दूसरा प्लस वाली वायर है उसे चार्जर का प्लस के साथ जोड़ लेते हैं उसके बाद इसका जो मैनस हए पर लगाएंगे ताकि आपको दिखे की पी चारज हो रहा है है तो हम यहां पर जhoneड़ा लाइट का जो बल डाता है उसको यहां पर दोने बाइक पर तो आपको प्लग में लगाएंगे प्लग मैं ळेंगे हमारा लाइट जय ले और हमें समझ आए कि इसका जो पावर है या बेटरी तक जा रहा है तो हम इस मोबाईल चार्जर को अपने प्लग में लगा लेते हैं इस तरह से तो दोस्तो हमने यहां पर आधे कंटे चार्ज करक्या थी नहीं तो दोस्तो, हमने यहाँ पर आधे कंटे चार्ज कर लिया हैं, अब आपको दिखाते हैं, तो दोस्तो, अगर हमारा बैटरी चार्ज हुआ होगा, तो हम जैसे ही स्वीच बोट का उसे आप करेंगे, तो बैटरी की पावर से हमारा जो लाइट है, वह जलता रहेगा, अगर इ क्योंकि दोस्तों इसमें एक परसेन भी चार्ज इस्टोर नहीं हो पाया इसमें चार्जिंग नहीं हो पाया तो दोस्तों आगे हम क्या करेंगे इसके बाद हमारा जो दूसरा टेस्ट है जो हमारा की दूसरा परसेन काम करेगा तो हम आपको बताते हैं इसके बाद आपको क्य करना है तो दोस्तों हम आपको एक बार फीर से दिखायते हैं कि इसमें पावर है की नहीं तो आप दे सकते हैं हमने आधे गंटे चार्ज किया फिर भी जो हमारा लाइट है वहां नहीं जल रहा है इसका मतलब अंदर का जो इसका अंदर का जो केमिकल है वह पुरी तरह से सुक आप किसी प्रकार का कोई भी चीज ले सकते हैं जिसमें इसे असानी से ठोक सके तो दोस्तों हम इस बैटरी को चारो तरफ से घुमा घुमा कर ठोकना है इससे क्या होगा दोस्तों इसका जो अंदर केमिकल होगा वह हमने अभी डिश्टिल वाटर डाले हैं उसके साथ अच् जो बैटरी है वह फीर से चार्ज होने लग जाएगा तो दोस्तों आपको इस तरीके को अपना लेना है अगर आपका बैटरी अगर डेड हो जाता है तो तो दोस्तों हमने आप और इसे अच्छे से हिला हिला कर ठोक ठोक कर इसे इसका जो केमिकल है उसे डिश्टिल वाटर कर साथ मेल कर दिया है उसके बाद हम इसे फीर से आधा गंटे आपको चार्ज करके दिखाएंगे कि इस में चार्ज होता है की नहीं तो हमने यहाँ पर दोस्तों इसका जो वायर है उसे जो उसके बाद हम इस लाइट को वापस से इसमें जोड लेते हैं ताकि हमें पता चले कि इसका जो बैटरी है वह चार्ज हो रहा है कि नहीं तो दोस्तो हमने यहाँ पर इन दोनों वायर को इस तरह से जोड लिया है अब यह जो हमारा मोबाइल चार्जर है उससे अपने प्लग में लगा लेंगे और इसे आउन कर देंगे तो दोस्तो आप दे सकते हैं यहाँ पर हमने इसे प्लग में लगा लिया है दोस्तो अगर हमारा बैटरी चार्ज होगा तो यह जो लाइट है वह जलेगा तो दोस्तो हमने यहाँ पर आदे घंटे चार्ज कर लिया है अब आपको दिखाते हैं अगर हमारे battery में charge हूआ होगा तो यह जो अमने जहाला light का bulb जोड़े हैं वोह battery की power से जलता रहेगा अगर power store नहीं हुआ होगा तो यह आ आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने switch को आप कर दियाain फीर भी हमारा light पर हम बैटरी पर जोड़े वह जल रहा है इसका मतलब है दोस्तो यह जो हमारा डेट बेटरी था फीर से वर्ग करने लग गया है आप देख सकते हैं दोस्तो पहले बार हमने जब टेस्ट किया थे तो यह लाइट नहीं जर रहा था और दूसरे बार दोस्तो हम इसे जब हिडा कर ठोक कर इसे चार्ज किय तो इसके बाद दोस्तों क्या करेंगे है इसके फीर से इसका टार्च है उसके वार के सात्थ कनेख्सन lostail कर देते हैं data कर देते हैं आपको यह जलता है कि नहीं दोस्तों हमने आपको समजहने के लिए मात्र आधर गंटे चार्ज किया है इसे लगबग दोस्तों 2-3 गंटे आपको चार्ज करना होगा इस फर्मूला को अपनाने के बाग तभी आपका जो बैटरी है वह अच्छे से वर करेगा मातर दोस्तों हम आपको समझाने के लिए आधे गंटे चार्ज किया है दिखाने के लिए तो वह जला जेते हैं दोस्तों आप दे सकते हैं इसका जो लाइट है वह जल चुका है तो दोस्तों आप अगर आप परसान हो आपके बैटरी चार्ज नहीं हो रहा हो आपका जो टार्च वह चार्ज नहीं हो रहा तो आप इस फर्मूला को अपना कर उसका रिपियर कर सकते है तो दोस्तों आसा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया दोस्तों प्लीस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चले दोस्तों मिलते हैं ने स्टूडियो में कब तक के लिए जै हिंग जै भारत